Hello students, welcome to Magnet Brains. My name is Abhishek Pandey, your teacher for current events. So Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको सभी क्लास, सभी सब्जेक्ट की videos free of cost provide किए जाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि कुछ वीडियोस देखने के बाद ना तो आपको कोई सब्सक्रिप्शन लेना है, ना ही कोई पैकेज परचेज करना है, because best quality content best teachers के साथ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ प्रोवाइड किया जाता है। आप Magnet Brains को फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर और टेलीग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, सो that कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट आप Magnet Brains की यहाँ पर बिल्कुल मिस ना करें। सो, आज करंट इवेंट्स के इस सेशन में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं यहाँ पर आपके साथ डिस्कस करूंगा, जिसमें हम रिजर्वेशन के बारे में बात करेंगे। और ये जो रिजर्वेशन है ये किससे रिलेटेड है? ये तमिलनाडु से रिलेटेड है। तो अभी यहाँ पर क्या हुआ था कि तमिलनाडु में जो मोस्ट बैकवर्ड क्लासेस हैं, ठीक है, अभी बैकवर्ड क्लासेस वगैरह क्या होती है मैं आपको समझाऊंगा। तो जो भी आपको मोस्ट बैकवर्ड क्लासेस है ना, उनमें अगर आप देखोगे तो 20% जो रिजर्वेशन था वो यहाँ पर आपको दिया गया था, है ना। अभी यहाँ पर क्या हुआ कि अभी यहाँ पर जो ये vanniyar community है, है ना, vanniyar जो क्षत्रिय, क्षत्रिय कम्युनिटी आपको देखने को मिलेगा, तो तमिलनाडु ने यहाँ पर क्या किया कि इसमें से करीब आप ये मान लीजिए कि 10.5% जो रिजर्वेशन है वो vanniyar quota जो है वो यहाँ पर प्रोवाइड कर दिया कि मतलब कि मोस्ट बैकवर्ड क्लासेस जो हैं टोटल वो बहुत सारी हैं, लेकिन उनमें से क्या हुआ कि एक पर्टिकुलर कम्युनिटी को आप 10.5% अगर आप यहाँ पर कोटा दे रहे हो तो बाकी लोगों के लिए तो यहाँ पर बहुत कम कोटा बचेगा। तो जिसकी वजह से यहाँ पर क्या हुआ कि ये जो रिजर्वेशन था ये सुप्रीम कोर्ट में गया था, है ना, मतलब जो रिजर्वेशन यहाँ पर ये दिया गया था तमिलनाडु सरकार के द्वारा, ये चीज़ जो है वो सुप्रीम कोर्ट में गई और सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर ये कह दिया कि तमिलनाडु सरकार ने जो ये vanniyar quota यहाँ पर प्रोवाइड किया है ये पूरी तरीके से यहाँ पर गलत है। मतलब आप ये कह सकते हैं कि इस कोटे को जो है उन्होंने यहाँ पर स्ट्राइक डाउन जो है वो यहाँ पर कर दिया, मतलब इसका कोई अब यहाँ पर सिग्निफिकेंस जो है वो आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट इवेंट है ये, क्या इवेंट है इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा और सब चीज़ें हम यहाँ पर बहुत ही क्रिस्टल क्लियर तरीके से समझने वाले हैं, ठीक है। तो रिसेंटली क्या हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट ने स्ट्रक डाउन कर दिया है 10.5% इंटरनल रिजर्वेशन तो यहाँ पर वन्याकुला जो क्षत्रिय कम्युनिटी है, तो याद रखिएगा वन्याकुला क्षत्रिय कम्युनिटी जो है ये कहाँ से है, ये आपको तमिलनाडु से देखने को मिलेगा। आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछ लेंगे कि अभी रिसेंटली जो है वो वन्याकुला क्षत्रिय रिजर्वेशन जो है ये आपको यहाँ पर न्यूज़ में देखने को मिल रहा था, तो ये कौन से स्टेट का है, तो ये तमिलनाडु का है। तमिलनाडु की राजधानी जो है वो चेन्नई देखने को मिलेगी। एम के स्टालिन साहब जो है वो यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। आर एन रवि जो है वो यहाँ के गवर्नर आपको देखने को मिलेंगे, उनकी फोटोज भी अभी हम यहाँ पर देखने वाले हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा वन्याकुला क्षत्रिय कम्युनिटी को ये 10.5% जो रिजर्वेशन है वो यहाँ पर प्रोवाइड किया गया था, जिसको अभी सुप्रीम कोर्ट ने स्ट्रक डाउन यहाँ पर कर दिया है। अब उस सुप्रीम कोर्ट ने बोला क्या, अब हम ये देखते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला कि 10.5% जो आप ये रिजर्वेशन दे रहे हो वन्याकुला क्षत्रिय कम्युनिटी को, violate the fundamental right of equality, non discrimination and equal opportunity. मतलब तीन चीजें जो है वो यहाँ पर वॉयलेट हो रही हैं। पहली बात तो इक्वलिटी वॉयलेट हो रही है, फिर उसके बाद जो डिस्क्रिमिनेशन हो रहा, नॉन डिस्क्रिमिनेशन यहाँ पर होना चाहिए वो यहाँ पर वॉयलेट हो रहा है, और साथ ही साथ यहाँ पर क्या है कि इक्वल अपॉर्चुनिटीज, किसको, 115 जो अदर मोस्ट बैकवर्ड कम्युनिटीज आपको देखने को मिलेंगी या क्लासेस देखने को मिलेंगी, और फिर जो डी नोटिफाइड यहाँ पर कम्युनिटीज हैं तमिलनाडु में, आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि उनको आप यहाँ पर क्या कर रहे हो कि उनके साथ जो इक्वलिटी है, है ना, नॉन डिस्क्रिमिनेशन है और इक्वल अपॉर्चुनिटी जो है उसको आप यहाँ पर वॉयलेट कर रहे हो। मतलब यहाँ पर क्या है कि ये जो 20% यहाँ पर रिजर्वेशन टोटल यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा वो यहाँ पर क्या है कि ये मोस्ट बैकवर्ड कम्युनिटीज और फिर उसके बाद दोबारा जब यहाँ पर क्या है कि उसको नोटिफाई करी गई जो कम्युनिटीज है उनको टोटल को ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी परसेंट है। लेकिन अगर आप यहाँ पर क्या करोगे कि वन्याकुला जो क्षत्रिय कम्युनिटी है उसको 10.5% यहाँ पर कर दोगे तो जो बची हुई मोस्ट बैकवर्ड क्लासेस यहाँ पर कम्युनिटी है, है ना, उनके साथ तो ये डिस्क्रिमिनेशन हो गया ना, इक्वलिटी वाला, नॉन डिस्क्रिमिनेशन वाला, इक्वल अपॉर्चुनिटी, ये सब चीज़ें यहाँ पर वायलेट हो रही हैं क्योंकि वो भी तो मोस्ट बैकवर्ड क्लासेस हैं। और यहाँ पर क्या है कि आप ये भी कह सकते हैं कि जिस बेसिस पे यहाँ पर ये बोल रहे थे कि भाई इनको हम 10.5% यहाँ पर रिजर्वेशन देना चाहते हैं, वो चीज़ भी यहाँ पर डिफाइन नहीं हो रही है, है ना। मतलब इनका जो रीजनेबल यहाँ पर पॉइंट होना चाहिए कि इस बेसिस पे we have decided कि हम इनको रिजर्वेशन यहाँ पर देंगे, वो चीज़ भी यहाँ पर जस्टिफाई नहीं हो रही, इसकी वजह से ये प्रॉब्लम है। The allotment of 10.5% reservation to a single community from within the total most backward, जो भी यहाँ पर क्लासेस का कोटा है वो 20% है in the state, leaving only 9.5% to 115 other communities in the MBC category was without substantial basis। मतलब कि इसमें यहाँ पर जो ये कर रहे हैं कि भाई 10.5% जो यहाँ पर ये वन्यकुलर क्षत्रिय कम्युनिटी है इसको रिजर्वेशन मिलना चाहिए, तो अगर कोई यहाँ पर क्या है कि बहुत इंपॉर्टेंट कोई चीज़ है कि भाई इस बेसिस को ध्यान में रखकर हमको रिजर्वेशन देना है तब तो ठीक है, लेकिन कोई सब्सटेंशियल बेसिस यहाँ पर नहीं बन रहा है जिसकी वजह से यहाँ पर तमिलनाडु की सरकार ने रिजर्वेशन यहाँ पर डिक्लेयर किया था, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने अभी यहाँ पर समाप्त कर दिया है। फर्दर कोर्ट ने यहाँ पर यह भी कहा है कि there was no assessment और analysis done prior to the 2021 act to back the claim that the Vanniyakula Kshatriya जो है were relatively more backward than the other MBCs and DNCs। ठीक है, मतलब जो मोस्ट बैकवर्ड यहाँ पर कम्युनिटी है या जो डी नोटिफाइड कम्युनिटीज हैं, तो कोर्ट यहाँ पर ये कह रहा है कि जो 2021 में आपने ये एक्ट यहाँ पर बनाया था जिसके बेसिस पे आपने ये चीज़ें तमिलनाडु, ये एम के स्टालिन साहब हैं यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं, तो आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि इन्होंने जो भी ये एक्ट बनाया था उससे पहले ना कोई असेसमेंट नहीं किया गया, कोई एनालिसिस नहीं किया गया, जिसकी वजह से आप ये प्रूव कर सको कि वन्याकुला जो क्षत्रिय कम्युनिटी है ये बाकी की जो बैकवर्ड क्लासेस कम्युनिटी है उनसे भी ज़्यादा ये बैकवर्ड है। तो ऐसा कोई यहाँ पर क्या है कि पहले असेसमेंट करो, पहले रिपोर्ट बनाओ, एनालिसिस करो कि भाई किस चीज़ की यहाँ पर कितनी रिक्वायरमेंट है। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कह दिया कि ये बिल्कुल गलत है, है ना, इनके द्वारा कोई प्रिपरेशन यहाँ पर नहीं करी गई थी, केवल एक्ट जो है वो यहाँ पर पास किया गया। The court underscored that while caste can be the starting point of internal reservation, ठीक है, it is incumbent on the state government to justify the reasonableness of the decision. मतलब आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि कास्ट के बेसिस पे जो है वो इंटरनल जो यहाँ पर रिजर्वेशन होता है वो यहाँ पर दिया जा सकता है, है ना। इंटरनल रिजर्वेशन मतलब जो स्टेट गवर्नमेंट यहाँ पर प्रोवाइड कर रही है वो चीज़ यहाँ पर दी जा सकती है। लेकिन आपको यहाँ पर क्या है कि अगर आप इस तरीके की कोई चीज़ जो है वो यहाँ पर अगर आप एक्सेप्ट कर रहे हो, है ना, उसको फोर्स में ला रहे हो, तो आपको ये बताना पड़ेगा कि किस बेसिस पे जो है वो आपने ये इंटरनल रिजर्वेशन जो है वो डिसाइड किया है, है ना, उसकी रीजनेबिलिटी यहाँ पर क्या है वो तो समझाओ एटलीस्ट। सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि जो तमिलनाडु की सरकार है वो इस चीज को यहाँ पर जस्टिफाई नहीं कर पाई है। Though the court held the 2021 act and its percentage of reservation unconstitutional, उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल इन्होंने बता दिया कि ये पूर्णतः गलत है। It upheld the legislative competence of the state to enact a law sub classifying and जो भी यहाँ पर बोला गया कि appro apportioning percentage within identify backward classes, मतलब इसमें यहाँ पर क्या है कि राज्य सरकार के पास जो है वो ये अधिकार है, है ना, मतलब वो ये नहीं कह रहे कि जो तमिलनाडु की सरकार है वो ये काम नहीं कर सकती है, ठीक है, वो काम कर सकती है। जो इन्होंने यहाँ पर ये एक्ट वगैरह बनाने की बात करी है ये बिल्कुल ठीक है, लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पर ये है कि जो हमको यहाँ पर समझना है वो ये है कि इन्होंने जो ये परसेंटेज वगैरह यहाँ पर डिसाइड किया था और जो ये वन्यकुल क्षत्रिय कम्युनिटी को रिजर्वेशन यहाँ पर दे रहे थे, इस बात को जस्टिफाई नहीं कर पाए कि बाकी की जो बैकवर्ड क्लासेस हैं उनसे भी ज़्यादा ये बैकवर्ड आपको देखने को मिल रहे हैं। और इसी वजह से यहाँ पर क्या है कि इनका जो ये पूरा का पूरा रिजर्वेशन था इस पर्टिकुलर कानून को तो जो है इन्होंने यहाँ पर क्या कर दिया कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल जो है वो डिक्लेयर कर दिया। लेकिन आप ये कह सकते हैं कि जो सरकार की पावर है कि भाई इस तरीके के इंटरनल रिजर्वेशन के लिए पॉलिसीज इनके द्वारा बनाई जा सकती है, उसको इन्होंने अपहेल्ड किया कि ये बिल्कुल सरकार जो है वो अपने हिसाब से जो है वो चीज़ों को कर सकती है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम बात करते हैं कि जो Vanniyakula Kshatriya Reservation है ये है क्या, है ना, इसके बारे में बात करेंगे। ये गवर्नर साहब हैं आर एन रवि जी। तो reservation in Tamil Nadu comprises 69% under a 1994 act protected under the ninth schedule of the constitution, ठीक है, मतलब आप ये कह सकते हैं कि जो तमिलनाडु में रिजर्वेशन है वो करीब कितना है, वो 69% रिजर्वेशन है, ठीक है, मतलब जनरल कैटेगरी के लिए यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि केवल 31% है, वो स्पेशल प्रोविजंस हैं जिनकी वजह से यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर आप देखेंगे तो 50% से ज़्यादा आपको रिजर्वेशन देखने को मिलता है। तो कभी अगर मान लीजिए कि किसी ग्रुप डिस्कशन वगैरह में आप जाते हो, है ना, अगर वहां पर इस तरीके की कोई बात होती है कि कोई स्टेट ऐसे हैं जहां पर रिजर्वेशन आपको 50% से ज़्यादा देखने को मिलेगा और उसके पीछे क्या है कि रीजनेबल चीज़ें हैं जिनकी वजह से वो रिजर्वेशन ज़्यादा है, तो वो 69% आपको तमिलनाडु में देखने को मिलता है। Out of the 69% backward classes including Christians and Muslims get 30%, MBCs get 20%, scheduled caste 18%, scheduled tribe 1%, ठीक है। अब इसमें से अगर आप देखोगे तो ये जो 69% यहाँ पर टोटल रिजर्वेशन है, इसमें अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर क्या है कि बैकवर्ड क्लासेस को जो है उनको 30% मिलता है, जिसमें क्रिश्चियंस हैं, मुस्लिम्स आपको देखने को मिलेंगे। जो मोस्ट बैकवर्ड क्लासेस हैं जिनकी बात अभी हम यहाँ पर कर रहे हैं, इनको 20% है, शेड्यूल कास्ट को 18% और शेड्यूल ट्राइब को जो है वो 1% है, ठीक है। बैकवर्ड क्लास 30, मोस्ट बैकवर्ड 20, 50% तो यही रिजर्वेशन है। फिर उसके बाद शेड्यूल कास्ट को 18 है और शेड्यूल ट्राइब को 1% रिजर्वेशन जो है वो यहाँ पर तमिलनाडु में दिया गया है। The Vanniyakula Kshatriya reservation was provided under the state within the reservation for the most backward classes and denotified communities act 2021। मतलब उसमें यहाँ पर क्या हुआ कि ये जो मोस्ट बैकवर्ड क्लासेस कम्युनिटी है ना, इस 20% में जो है वो यहाँ पर वन्यकुलल जो क्षत्रिय कम्युनिटी है उसको यहाँ पर रिजर्वेशन 2021 के एक्ट के तहत यहाँ पर प्रोवाइड किया गया था। वन्यकुला क्षत्रिय इंक्लूडिंग vanniyar, ठीक है, वन्या, ठीक है, वन्या गौंडर, गौंडर और कंडेर, ठीक है, ये सब अलग-अलग तरीके की कम्युनिटीज हैं। मतलब आप ये कह सकते हैं कि वन्यकुलर जो क्षत्रिय हैं इनके अंतर्गत भी अगर आप देखोगे तो काफी अलग-अलग तरीके की सब कैटेगरीज जो हैं वो आपको देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। Second Tamil Nadu backward commission in 1983, है ना, जो तमिलनाडु का सेकंड बैकवर्ड क्लास कमीशन था, जैसे हमारे देश में पहला बैकवर्ड क्लास कमीशन कब बना था, वो बना था 1953 में, है ना। काका केलकर जो थे वो उसके अध्यक्ष थे और उन्होंने यहाँ पर ये बोला था कि भाई जो सभी महिलाएँ हैं उनको यहाँ पर बैकवर्ड क्लास जो है वो कंसीडर यहाँ पर करना चाहिए, है ना। लेकिन काका केलकर की अध्यक्षता में जो पहला बैकवर्ड कमीशन यहाँ पर बना था वो चीजें यहाँ पर क्या थी, उसकी बातें यहाँ पर नहीं मानी गई थी। फिर उसके बाद दूसरा जो यहाँ पर आप कमीशन देखेंगे तो वो नाइनटीन सेवेंटीन में, अ, सेवेंटी नाइन में बना था, ठीक है, मंडल कमीशन के नाम से जो आप जानते हैं, उसमें यह बोला गया था कि 27% रिजर्वेशन जो है वो यहाँ पर होना चाहिए, जिसको इंप्लीमेंट किया गया था, ठीक है। तो उसी तरीके से तमिलनाडु का जो बैकवर्ड कमीशन है वो सेकेंड 1983 में आया। Held that population of Vanniyakula Kshatriya was found to be 13.01% of the state total population. मतलब टोटल पॉपुलेशन जो है उसमें अगर आप देखोगे स्टेट की तो 13.01% जो है वो वन्यकुल क्षत्रियास की जो है वो देखने को मिलती है। Therefore, provision of 10.5% reservation to a community with a population of 13% could not be called disproportionate. मतलब आप ये कह सकते हैं, आप ये कह सकते हैं कि जिस पर्टिकुलर कम्युनिटी का साइज जो है वो 13.01% है, तो यहाँ पर क्या है कि अगर हम उसको यहाँ पर क्या है कि 10.5% अगर हम रिजर्वेशन यहाँ पर देते हैं तो ये क्या है कि डिसप्रोपोर्शनेट नहीं है। क्यों? क्योंकि नंबर भी उनका आपको ज्यादा देखने को मिल रहा है, है ना, पॉपुलेशन भी जो है वो उनकी ज्यादा है, तो 10.5% अगर हम रिजर्वेशन यहाँ पर दे देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, मतलब उसको हम डिसप्रोपोर्शनेट जो है वो यहाँ पर नहीं कह सकते हैं। अब यहाँ पर ये नाइन्थ शेड्यूल के बारे में जो है वो बात करी गई है, है ना, कि नाइन्थ शेड्यूल के बेसिस पे जो है वो यहाँ पर क्या है कि जो रिजर्वेशन है वो यहाँ पर 69% देखने को मिला। अभी एक पॉइंट बताया। तो नाइन्थ शेड्यूल जो भारत का है वो यहाँ पर क्या है, तो आप ये कह सकते हैं कि हमारे संविधान में जो पहला अमेंडमेंट हुआ था, कब हुआ था, 1951 में। तो पहले अमेंडमेंट के तहत अगर आप देखोगे तो कॉन्स्टिट्यूशन में काफी सारे चेंजेस किए गए। उसी में से अगर आप देखेंगे तो नाइन्थ शेड्यूल को भी हमने क्या किया था, अपने कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड किया था। पहले टोटल 8 शेड्यूल थे, फिर 4 और ऐड किए गए, उसमें से जो नाइन्थ शेड्यूल है वो यहाँ पर क्या था, वो पहले कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1951 के तहत यहाँ पर किया गया।
अब उसके बाद यहाँ पर क्या है कि इंट्रोड्यूस किया गया था 10 मई 1951 by Jawaharlal Nehru government to protect land reform laws from being challenge in the courts on the ground of violation of fundamental right. अब यहाँ पर क्या होता था कि जब यहाँ पर ये लैंड वगैरह राइट टू प्रॉपर्टी एक फंडामेंटल राइट था, तो उसकी वजह से यहाँ पर क्या हुआ कि काफी सारे लोग लैंड वगैरह को जब यहाँ पर कोई कंस्ट्रक्शन वगैरह का काम होता था तो क्योंकि फंडामेंटल राइट का वॉल्यूशन हो रहा है तो लोग कोर्ट पहुँच जाते थे। तो इसलिए यहाँ पर क्या बोल दिया गया कि कुछ जो लैंड रिफॉर्म वगैरह के लॉज वगैरह हैं उनकी प्रोटेक्शन शेड्यूल 9 के तहत की जाएगी। और इसके लिए हमने याद रखिएगा एक नया आर्टिकल जो है वो यहाँ पर ऐड किया था जिसका नाम है थर्टी वन बी, है ना, थर्टी वन बी यहाँ पर ऐड किया। और इसमें यहाँ पर ये बोल सकते हैं कि article thirty one B also has a retrospective operation, which means that if laws are inserted in the ninth schedule after they are declared unconstitutional, they are considered to have been in the schedule since their commencement and thus valid. ठीक है, तो आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि इसका रेट्रोस्पेक्टिव यहाँ पर ऑपरेशन है। रेट्रोस्पेक्टिव मतलब पीछे से ये एप्लीकेबल होंगे। तो अगर मान लीजिए कि बोला जा रहा है कि if laws are inserted in the ninth schedule after they are declared unconstitutional, ठीक है, मतलब आप ये कह सकते हैं कि अगर लॉज को हमने नाइन्थ शेड्यूल में डाल दिया है ना, जब उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोला गया तो डाल दिया गया था, तो आप ये कह सकते हैं कि उसको पीछे से यहाँ पर जो है वो एप्लीकेबल होगा, तो आप ये कह सकते हैं कि वो यहाँ पर वैलिड आपको देखने को मिलेगा। तो इससे क्या हुआ कि इससे जो है वो थोड़ा सा लैंड रिफॉर्म्स करने की कोशिश करी गई ताकि थोड़ा जो डेवलपमेंट वगैरह होता है वो सही तरीके से किया जाए। While most of the laws protected under the schedule concern agriculture land issues, the list include other subject. ठीक है, मतलब आप ये कह सकते हैं कि बहुत सारे अलग-अलग तरीके के सब्जेक्ट जो हैं वो आपको जो शेड्यूल है उसमें देखने को मिलेगा, जो नाइन्थ शेड्यूल है। ऑल्दो आर्टिकल थर्टी वन बी, ये इंपॉर्टेंट है, exclude judicial review, the apex court has said in the past that even laws under the ninth schedule would be open to scrutiny if they violated fundamental right और the basic structure of the constitution. तो मतलब यहाँ पर क्या था कि पहले जो नाइन्थ शेड्यूल था, ठीक है, उसमें अगर मान लीजिए कि कोई चीज चली जाती थी तो उसका जुडिशियल रिव्यू नहीं होता था, है ना। तो ये लोग क्या करते थे कि अगर मान लीजिए कि कोई अनकॉन्स्टिट्यूशनल यहाँ पर होता था लॉ वगैरह, है ना, तो उसको उठाकर क्या करते थे कि नाइन्थ शेड्यूल में डाल देते थे। तो उससे यहाँ पर क्या होगा कि उसका जुडिशियल रिव्यू होगा नहीं और वो एक्सेप्शन की तरह यहाँ पर काम करेगा। लेकिन जब यहाँ पर थर्टी वन बी वगैरह यहाँ पर ऐड किया गया तो इसमें यहाँ पर ये बात करी थी कि जुडिशियल रिव्यू जो है उसका किया जाएगा और अगर वो फंडामेंटल राइट का वॉल्यूशन यहाँ पर करता है जो कि बेसिक स्ट्रक्चर है तो उसको फिर यहाँ पर नल एंड वॉइड जो है वो डिक्लेयर किया जाएगा। ठीक है, तो ये थोड़ा सा थर्टी वन बी के बारे में जो है वो यहाँ पर बात करी गई। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू है, है ना। और मुझे ऐसा लगता है कि रिजर्वेशन वगैरह के बारे में जब भी कोई टॉपिक वगैरह होता है तो आपको वन्यकुल जो यहाँ पर क्षत्रिय कम्युनिटी है इसके रिजर्वेशन के बारे में भी चीज़ें पूछी जा सकती हैं। तो ये अगर आपको थोड़ा सा याद रहेगा तो आप चीज़ों को अच्छी तरीके से यहाँ पर इंप्लीमेंट कर पाओगे और अपने कंटेंट को और अच्छा यहाँ पर बता सकते हैं। ठीक है, तो कैसा लगा आपको सेशन, आप फीडबैक जो है वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा।
और Magnet Brains पर जो केजी से लेकर ट्वेल्थ तक की क्लासेस होती हैं वो हंड्रेड परसेंट यहाँ पर फ्री होती हैं। तो आपकी जान पहचान के कोई भी लोग अगर हैं तो आप उनको जो है Magnet Brains को ज़रूर यहाँ पर शेयर करें इन वीडियोस को, और आप लोग भी यहाँ पर जो है करंट अफेयर वगैरह की जो चीज़ें हैं उनको एक दूसरे तक पहुँचाएँ, है ना, क्योंकि यहाँ पर केजी से लेकर ट्वेल्थ तक की जो भी क्लासेस हैं टोटल हंड्रेड परसेंट फ्री हैं, कोई आपसे चार्ज नहीं लिया जाएगा। Test paper solution, complete syllabus सब कुछ यहाँ पर कराया जाएगा, ठीक है। अगर आपको सेशन अच्छा लगा तो सेशन को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ, परिवार के साथ, अलग-अलग ग्रुप्स में इस वीडियो को ज़रूर शेयर करो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग, है ना, इस वीडियो के तहत इंपॉर्टेंट जो करंट इवेंट्स होते हैं देश दुनिया में जो चलते हैं उसके बारे में चीज़ों को प्रिपेयर कर सकें। अगले सेशन में एक नए टॉपिक के साथ मिलूंगा, तब तक keep smiling and keep preparing, लगे रहो, एग्जाम क्लियर करो। Thank you so much, जय हिंद।